प्रेम, सद्भावना और रंगों का त्योहार होली से 8 दिन पहले यानी फाल्गुन शुक्ल अष्टमी से होलाष्टक शुरू हो जाती है, जो 17 मार्च से 24 मार्च तक चलेगी। इस दौरान कोई भी शुभ कार्य नहीं किए जाते। इन 8 दिनों की अवधि में सभी ग्रह उग्र स्वरूप लिए होते हैं, जिनका असर जनमानस पर भी देखने को मिलता है। इसलिए ग्रहों के अशुभ प्रभाव को दूर करने के लिए इन दिनों विशेष रूप से देवी देवताओं की आराधना करना श्रेष्ठ माना जाता है। इस दौरान मनुष्य को अधिक से अधिक भजन और वैदिक अनुष्ठान करने चाहिए ताकि सभी संकटों से मुक्ति मिल सके। होलाष्टक के दौरान कुछ धार्मिक उपाय करके व्यक्ति नकारात्मक ऊर्जाओं के प्रभाव से बच सकता है। अब ये उपाय क्या हैं, चलिए आप विस्तार से सुन लीजिए। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार शिव जी की पूजा करने से सभी अनिष्ट दूर हो जाते हैं। इन दिनों में भगवान शिव की उपासना करने से नवग्रह शांत होते हैं। होलाष्टकों में शिव शक्ति की पूजा, ओम नमः शिवाय का जाप एवं महामृत्युंजय मंत्र का जाप करने से हर तरह के रोग और दोष से छुटकारा मिलता है और व्यक्ति निरोगी रहता है। होलाष्टक के दौरान इस तरह शिव शक्ति आराधना करने से किसी भी तरह के अमंगल की आशंका नहीं रहती। इन दोनों में रुद्राभिषेक करना भी बेहद शुभ माना जाता है। होलाष्टक के दिन में प्रकृति में नकारात्मकता का प्रारंभ हो जाता है। स्वास्तिक में सारे विघ्नों को हरने का एक बल है। जी हाँ, स्वास्तिक में बहुत ज्यादा शक्ति बताई गई है। होलाष्टक के दौरान हल्दी चावल को पीसकर उसमें गंगा जल मिलाएं और अपने मुख्य द्वार पर स्वास्तिक या ओम बना लें, या फिर 5 रंग के गुलाल लेकर उनको मिलाकर उससे मुख्य द्वार पर स्वास्तिक बनाएं। ऐसा करने से नकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश घर में नहीं होगा। यदि पति पत्नी के बीच हमेशा लड़ाई झगड़े की स्थिति बनी रहती है या पारिवारिक कलेश बना रहता है, तो ऐसे में आपको होलाष्टक के 8 दिनों में रोजाना आपको गोबर के कंडे में गूगल और कपूर डालकर पूरे घर में धुनी देनी चाहिए। इससे घर में व्याप्त नकारात्मक ऊर्जा से मुक्ति मिलती है, साथ ही घर परिवार में सुख शांति बनी रहती है। ये बहुत आसान सा उपाय है जो आप कर सकते हैं। आपको बता दें कि नरसिंह भगवान की पूजा करना इस बीच बहुत फलदायी होता है। जी हाँ, होली से पहले वाले 8 दिनों में भगवान नरसिंह की पूजा करने का विधान ग्रंथों में बताया गया है।
मान्यता है कि इससे रोग और दोष खत्म होते हैं। इन दिनों में खास तौर से भगवान विष्णु और श्री कृष्ण की पूजा का जिक्र बताया गया है। होलाष्टक के दौरान गोपाल और विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करना चाहिए। इससे कहा जाता है कि हर व्यक्ति की मनोकामना पूर्ण होती है। होलाष्टक के दौरान नित्य प्रति स्नान करके भगवान विष्णु के नरसिंह अवतार की पूजा एवं स्मरण करने से आपके जीवन में आ रही बड़ी से बड़ी समस्याओं से आपको मुक्ति मिल जाएगी। ये सभी उपाय पंडित और ज्योतिषाचार्य द्वारा बताए गए हैं। अगर आप होली से 8 दिन पहले ये सभी उपाय करते हैं तो निश्चित ही आपकी जिंदगी में बदलाव जरूर होगा। अगर आप इन सब बातों के बारे में नजदीकी पंडित या अपने ज्योतिषाचार्य से जानना चाहते हैं तो जान सकते हैं।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल Jeevanjali को सब्सक्राइब करें।